चलिए दोस्तों, हम पढ़ रहे हैं यहाँ पे एडोब Premiere Pro, जिसके अंतर्गत मैंने आपको स्क्रीन जो आपकी होती है जिसे हम वर्क स्पेस बोलते हैं, इसके बारे में कंप्लीट डिटेल में बता दिया हूँ। साथ ही न्यू प्रोजेक्ट कैसे बनाते हैं वो भी हमने देख ली हैं। आगे हम बात करेंगे एक एक करके। हम सबसे पहले बात करते हैं प्रोजेक्ट विंडो, जो कि मीडिया को कंटेन करके रखती है, यानी कि मीडिया को इम्पोर्ट करने का काम करती है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पे मीडिया को इम्पोर्ट कैसे करते हैं। दूसरी बात करेंगे हम आगे सीक्वेंस कैसे क्रिएट करते हैं, सीक्वेंस क्या होता है वो भी हम यहाँ पे बात करेंगे। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे जो प्रोजेक्ट विंडो है, प्रोजेक्ट विंडो में हम सबसे पहले Import Media टू स्टार्ट, जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे डबल, तो यहाँ देखिए आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स डिस्प्ले हो चुका है जिसका नाम है इंपोर्ट। अब इस डायलॉग बॉक्स की अगर बात करें तो इसमें आपको ढूंढना पड़ेगा जहां पे आपकी मीडिया रखी है। तो हम सीधे जो है माय कंप्यूटर चलते हैं। डी में मेरे पास में कुछ सैंपल वीडियो रखे हुए हैं, उन सैंपल वीडियोस को हम जो है यहाँ पे क्या कर लेते हैं, इंपोर्ट कर लेते हैं। तो यहाँ देखिए शॉर्टकट्स के अंतर्गत वीडियो, और वीडियो में मेरे पास में कुछ सैंपल वीडियो है, आप इनको डाउनलोड भी कर सकते हैं पिक्सल्स डॉट कॉम से। ओपन करें, ओपन यहाँ पे करें तो देखिए सारी जो मीडिया फाइल्स है जिसके अंतर्गत हमको देखिए यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो ये जो है हमारे पास में पूरी वीडियो फाइल है। अब देखिए मैं आपको यहाँ पे साउंड फाइल के बारे में भी बताने वाला हूँ। साउंड फाइल भी आपको देखने को मिलेगी। तो साउंड फाइल चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। एक तो साउंड है मेरे पास में, तो वो साउंड भी हम यहाँ पे लेकर आएंगे, जिसके थ्रू हम जो है यहाँ पे साउंड इफेक्ट देने का काम करेंगे। तो चलिए अभी तो छोड़ देते हैं। यहाँ पे हमारे पास में जो है देखिए सारी मीडिया फाइल्स आ चुकी है। अब इन मीडिया फाइल्स का उपयोग करके हम जो है क्या करेंगे, यहाँ पे कुछ बेसिक काम करके देखेंगे, परंतु उसके पहले हम जो है यहाँ पे कुछ चीज़ें जान लेते हैं। तो देखिए सर्च बार है डायरेक्टली, मतलब आप इसमें से कोई चीज़ सर्च करना चाहते हैं। साथ ही आपको इस प्रोजेक्ट विंडो के साइड में भी कुछ और ऑप्शन दिख रहा है, जैसे मीडिया ब्राउज़र दिख रहा है, मतलब डायरेक्टली आप यहाँ से सर्च कर सकते हो अगर आपके कंप्यूटर में कोई चीज़ है तो। और मैंने बताया था टिल्ट बटन, यानी जो टिलाइट बटन होती है उसको क्लिक करके इसको बड़ा कर सकते हैं और फिर से उसको छोटा भी कर सकते हैं। लाइब्रेरीज होती है, इन्फो होती है, इफेक्ट, देखिए यहाँ से एनिमेशन है, ब्लर वगैरह है, ऑडियो इफेक्ट, वीडियो इफेक्ट, सारी चीज़ें आप यहाँ से दे सकते हैं। मार्कर्स है, ठीक है, हिस्ट्री है, सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाएगी यहाँ पे। तो चलिए यहाँ सबसे शुरू में चलते प्रोजेक्ट विंडो में। हमारे प्रोजेक्ट का नाम है प्रैक्टिस 14, जिसे हम स्टार्ट करना देखे थे। यहाँ देखिए आपके पास में कुछ ऑप्शन और दिए हैं। लिस्ट व्यू दिख रहा है, दूसरा दिख रहा है आपको आइकॉन व्यू, तीसरा दिख रहा है आपको फ्री फॉर्म व्यू। तो अगर आप आइकॉन व्यू में करते हैं तो देखिए आइकॉन के रूप में आपको सारे जो फाइल्स है वो दिख जाएगी। दूसरा फ्री फॉर्म के रूप में देखोगे तो वो कोई भी स्थिति में आप जो है इसको आगे पीछे कर सकते हैं फ्री फॉर्म के रूप में। हम अपनी सुविधा के अनुसार लिस्ट व्यू कर सकते हैं, आइकॉन व्यू कर सकते हैं या फ्री फॉर्म व्यू कर सकते हैं। हम अभी इसको कर लेते हैं लिस्ट व्यू में।
उसके बाद देखिए यहाँ पे जो है ये कितने बड़े मोड में दिखाना है, कितने छोटे में दिखाना है, तो वो भी आप यहाँ से मेंटेन कर सकते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ से सर्च करना हो, फाइंड करना हो, इसके साथ ही न्यू फोल्डर बनाना हो जिसे बिन बोलते हैं, तो ये न्यू फोल्डर भी आप बना सकते हो। उस फोल्डर में आप इनको रख सकते हैं। ठीक है, जैसे मैं एक फोल्डर बना लेता हूँ, यहाँ एक फोल्डर बना लिया मैंने पोर्ट्रेट के नाम से। पोर्ट्रेट मतलब जैसे मान लो हम मोबाइल व्यू बनाना चाहते हैं तो ये पोर्ट्रेट फोल्डर मैंने बना लिया। और ये देखिए पी वाली जितनी है, यानी कि पी वन पी टू जितनी भी चीज़ें उसको उठाकर मैंने रख दिया कहाँ पे, पोर्ट्रेट में। तो देखिए कहाँ पे आ गई ये, पोर्ट्रेट के अंदर आ गई सारी फाइल्स। ठीक है, अब ये जो डब्लू वाली है, डब्लू वाली सारी चीज़ों को मैं कहाँ रखना चाहता हूँ, डब्लू वाली सारी चीज़ों को मैं रखना चाहता हूँ वाइड में, मतलब वाइड मतलब लैंडस्केप जितनी भी हमको बनाना है। तो वाइड के अंदर मैं इन सबको सेलेक्ट करूँगा यहाँ से और इनको उठाकर यहाँ पे रख दूँगा। ठीक है, तो अब देखिए मेरे पास में दो फोल्डर है, दोनों फोल्डर के अंदर मेरे को अलग-अलग फाइल्स मिल जाएगी। देखिए इस प्रकार से भी मैं मेंटेन कर सकता हूँ अगर आपको सारी मीडिया फाइल्स को अलग-अलग मेंटेन करना है, जैसे साउंड अलग मेंटेन करना है, इफेक्ट अलग करना है, तो उनके लिए आप यहाँ से कर लिए। अब ये तो बात हो गई किसकी, हमने बात करें प्रोजेक्ट विंडो की। अब बात करते हैं हम यहाँ पे सीक्वेंस की। तो सीक्वेंस होता क्या है, सीक्वेंस का मतलब होता है जब आप कोई भी प्रोजेक्ट को, मान लो ये देखिए आप डायरेक्टली यहाँ ला कर रखते हो और यहाँ से उठाकर यहाँ रखते हो, तो यहाँ इस प्रोजेक्ट का यानी कि जो स्क्रीन दिख रही है कितने रेशो में रहेगी, मतलब आप लैंडस्केप बनाना चाहते हैं, पोर्ट्रेट बनाना चाहते हैं, किस स्क्रीन साइज़ में इसको एडिट करना चाहते हैं, उसी स्क्रीन साइज़ को मेंटेन करने के लिए हम बनाते हैं क्या, हम बनाते हैं यहाँ पे सीक्वेंस। तो सीक्वेंस आपको बनाना पड़ेगा। देखिए यहाँ से आप न्यू आइटम दिख रहा है, ये जो प्रोजेक्ट विंडो है इसी में देखिए न्यू आइटम, इसमें न्यू आइटम पर क्लिक करेंगे सबसे ऊपर देखने को मिलता है सीक्वेंस। इसी सीक्वेंस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स डिस्प्ले होगा, यानी कि विंडो डिस्प्ले होगी, जिसका नाम है न्यू सीक्वेंस। तो इसमें पहले से बने बनाए जो साइज़ है वो दी हुई है, जैसे A V A B C H D जो है दस सौ अस्सी और फ्रेम रेट इसका रह, रहता है पच्चीस। तो यहाँ देखिए जो फ्रेम रेट है हमको स्टैंडर्ड पच्चीस ही रखना है, अगर आप चाहे तो बढ़ा सकते हैं परंतु बढ़ाने की ज़रूरत नहीं है। देखिए सिक्सटी तक रहता है यहाँ पे, तो हमने पच्चीस कर लिए। अब इसको भी हम जो है थोड़ा सा कस्टमाइज़ करना चाहते हैं, तो इस आ, जो सीक्वेंस का साइज़ है इसको अगर कस्टमाइज़ करना है तो आप क्या करोगे, देखिए यहाँ पे आपको कहाँ जाना है आप ध्यान रख लेना। यहाँ पे A B C H D के अंतर्गत दस सौ अस्सी पी और दस सौ अस्सी में आपको जाना है दस सौ अस्सी पी ट्वेंटी फाइव। ठीक है, इस पर क्लिक करें और यहाँ से आपको सेटिंग में जाना है। जो सारी सेटिंग थी A B C H D दस सौ अस्सी पी जो ट्वेंटी फाइव है उसकी यहाँ पे दिख रही है। कहाँ पे, सेटिंग में। तो हमको यहाँ पे देखिए सारी चीज़ें तो दिख रही है, हम इसको कर देंगे, देखिए जो एडिटिंग मोड है इसको कर देंगे कस्टम। थोड़ा सा ऊपर जाएंगे स्क्रॉल करके और यहाँ जाएंगे कस्टम। कस्टम करेंगे तो देखिए सारे ऑप्शन खुल चुके हैं। तो देखिए जो फ्रेम रेट है, आ, मतलब जो फ्रेम का साइज़ है वो उन्नीस सौ बीस रहना चाहिए, कितना, लेफ्ट से राइट यानी कि चौड़ाई, और हॉरिजॉन्टल मतलब हाइट इसकी रहनी चाहिए दस सौ अस्सी।
मतलब रेशो सिक्सटीन रेशो नाइन रहना चाहिए। तो सिक्सटीन रेशो नाइन यानी कि उन्नीस बीस दस अस्सी जो होती है लैंडस्केप, यानी यूट्यूब का जो वीडियो बनता है वो बनता है आपका इसी फॉर्मेट में। उसके बाद इसका जो जो पिक्सल एस्पेक्ट रेशो रहना चाहिए वो वन पॉइंट ज़ीरो रहना चाहिए। फील्ड का आप चाहे तो प्रोग्रेसिव स्कैन रख सकते हैं या फिर लोअर फील्ड फर्स्ट रख सकते हैं। डिस्प्ले फ्रेम रेट तो हमने देख लिया ट्वेंटी फाइव फ्रेम पर सेकेंड होता है, ठीक है। और उसके अलावा बाकी चीज़ें आपको सेम रहने देना है। देखिए आपको जो रेजोल्यूशन है वो भी दिख गया, हाइट विड्थ, और यहाँ आपको सीक्वेंस का नाम दे देना है, इसका नाम है फुल एच डी। इसका नाम क्या दे दो, फुल एच डी। जैसे हमने ओके करे, एक फ्रेम हमारा बन गया है फुल एच डी। तो देखिए फ्रेम जो भी है वो यहाँ पे दिख जाते हैं। देखिए जो भी फ्रेम एक्टिव रहता है वो हमको यहाँ पे दिख जाता है, यानी सीक्वेंस, ये वाला जो सीक्वेंस है वो एक्टिव है, वो यहाँ पे दिख चुका है। हम एक और सीक्वेंस बनाते हैं जो कि हमारा रहेगा पोर्ट्रेट। पोर्ट्रेट का मतलब होता है अगर हमको हाइट और विड्थ इस प्रकार दिख रही है तो ये खड़े में दिखे, इसका मतलब मोबाइल व्यू दिखे। जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे मैंने आपको पिछली फर्स्ट क्लास में बताया था कि आपको जो व्यू है, जैसे ये देखिए पोर्ट्रेट है, ये लैंडस्केप है, मतलब ये इसकी चौड़ाई ज़्यादा है और इसकी लंबाई ज़्यादा है, तो हम इसको पलट देंगे, तो पलट देंगे तो क्या बन जाएगा वो पोर्ट्रेट। तो न्यू सीक्वेंस बनाते हैं फिर से। सीक्वेंस बनाने का एक और तरीका है कि आप फाइल मेनू में जाओ और यहाँ पे न्यू में जाओ और न्यू में जाकर देखिए सीक्वेंस, यानी कि कंट्रोल प्लस एन इसकी शॉर्टकट की है, तो यहाँ से भी बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, नीचे से भी बना सकते हैं प्रोजेक्ट विंडो से, और यहाँ से भी। हम इसमें फिर से वही साइज़ सेलेक्ट करेंगे, सेटिंग में जाएंगे और यहाँ से देखिए ऊपर वाला जो एडिटिंग मोड है इसमें कस्टम सेलेक्ट करेंगे और इसमें हम कर देंगे पलट दो, दस सौ अस्सी इधर कर दो और उन्नीस बीस इधर कर दो। बाकी चीज़ें देखिए आपको कुछ नहीं करना है, लोअर फील्ड फर्स्ट कर दिए और यहाँ आपको कर देना है मोबाइल, यानी कि इसका साइज़ क्या है मोबाइल। जैसे हमने ओके करे तो देखिए यहाँ एक और सीक्वेंस बन चुका है, एक तो बन गया फुल एच डी और एक बन गया है आपका मोबाइल व्यू, यानी कि शॉर्ट्स है, रील है या जो भी आप बनाना चाहते हैं वीडियो उसके लिए इस प्रकार का सीक्वेंस बनेगा। एक और सीक्वेंस की बात किया था मैंने जो स्क्वायर रूप में बनता है, वन वन इंटू वन, यानी कि दस सौ अस्सी इंटू दस सौ अस्सी हम करेंगे तो इस प्रकार का सीक्वेंस बनेगा। तो कैसे बनेगा वो फिर से चलिए सीक्वेंस में, और यहाँ पे इसी साइज़ को सेलेक्ट करेंगे, सेटिंग में जाएंगे, यहाँ करेंगे हम कस्टम, और कस्टम करने के बाद हम देखिए यहाँ पे दोनों तरफ कर दो दस सौ अस्सी और इस साइड भी कर दो दस सौ अस्सी, और यहाँ लोअर फील्ड फर्स्ट कर दो और यहाँ कर दो क्या स्क्वायर, स्क्वायर मतलब वन इंटू वन, तो स्क्वायर वाला जो सीक्वेंस है वो बन चुका है। अब देखिए तीनों सीक्वेंस में जिस भी सीक्वेंस में काम करना उस पर डबल क्लिक करें, देखिए वो एक्टिव हो गया। अब जो टाइमलाइन आ रही है वो किस सीक्वेंस की है, फुल एच डी की। उसके साइड में देखिए मोबाइल व्यू दिखा है, मोबाइल व्यू की टाइमलाइन आप देखिए यहाँ डिस्प्ले में देखिए किस प्रकार का व्यू दिख रहा है, स्क्वायर में देखिए किस प्रकार का दिख रहा है, तो फुल एच डी अलग दिखेगा, ठीक है। आप इसको जो है थोड़ा सा ऐसा भी कर सकते हैं। देखिए यहाँ देखिए फुल एच डी देखिए इस प्रकार दिखेगा, ठीक है, मोबाइल इस प्रकार दिखेगा और सीक्वेंस इस प्रकार दिखेगा। तो यहाँ हमने देखे हैं सीक्वेंस बनाना, यानी कि सीक्वेंस होता क्या है। सीक्वेंस जिस साइज़ में आप एडिटिंग करना चाहते हैं, जिस साइज़ की आप वीडियो क्लिप बनाना चाहते हैं, उस साइज़ का एक फ्रेम हम तैयार कर लेते हैं, उसी फ्रेम को हम बोल देते हैं सीक्वेंस। और सीक्वेंस बनाना भी हमने देख लिए तीनों प्रकार के, फुल एचडी भी देख लिए, मोबाइल भी देख लिए और स्क्वायर भी देख लिए। साथ ही हमने प्रोजेक्ट विंडो में फ़ाइल को इंपोर्ट कैसे करते हैं, मैनेज कैसे करते हैं, दिखाते कैसे हैं, सारी चीज़ें हमने यहाँ पे देख ली। आई होप आपको ये चीज़ें क्लियर हो गई होगी। फिर भी अगर कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।